बच्चों, आपका नीट का Exam हो चुका है, तो अब बहुत सारे बच्चे ये पूछ रहे हैं कि सर neet 2022 का रिजल्ट कब आएगा। तो देखिए, neet 2022 के रिजल्ट की अगर हम बात करें, जो neet 2022 का इंफॉर्मेशन बुलेटिन दिया एनटीए ने, उसमें ये कहा है कि इस डेट को अनाउंस किया जाएगा, ये एनटीए की वेबसाइट पे पब्लिश किया जाएगा कि किस डेट को रिजल्ट आएगा। तो अभी हम एक्सपेक्ट क्या कर सकते हैं, अगर हम नीट का ट्रेंड देखें तो नीट 2018 का जो Exam हुआ था वो सिक्स्थ ऑफ मई को हुआ था और जो रिजल्ट आया था वो फोर्थ ऑफ जून को आया था, मतलब करीब एक महीने के बाद रिजल्ट पब्लिश हुआ था। 2019 नीट की बात करें, Exam फिफ्थ ऑफ मई को हुआ था और रिजल्ट फिफ्थ ऑफ जून को आया था, मतलब एक महीने का टाइम लगा। neet 2022 को अगर देखें तो थर्टीन्थ ऑफ सितंबर को Exam हुआ था और सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर को रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था, यानी करीब एक महीने के आसपास टाइम लगा, तीन दिन ज़्यादा ही लग गए थे। neet 2021 का Exam ट्वेल्थ ऑफ सितंबर को हुआ था, लेकिन इसका रिजल्ट फर्स्ट ऑफ नवंबर को पब्लिश हुआ था, क्योंकि इस पे सुप्रीम कोर्ट ने कुछ रोक लगा दी, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा डिले हो गया था, करीब करीब यहाँ पर डेढ़ महीने का समय लग गया था। तो अब अगर हम neet 2022 की बात करें, जो Exam सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को हुआ है, हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 15 से 20 अगस्त के बीच में आपका जो रिजल्ट है ये डिक्लेयर हो सकता है, 15 से ट्वेंटियथ अगस्त के बीच में, क्योंकि एक महीने का अगर हम पिछले पाँच साल का ट्रेंड देखें तो पाँच साल के ट्रेंड के हिसाब से हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कुछ अगर सुप्रीम कोर्ट में केस नहीं गया या कुछ ऐसी बात नहीं हुई अनएक्सपेक्टेड, तो 15 से 20 अगस्त तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो सकता है। रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद फिर काउंसलिंग आपकी स्टार्ट होगी और ये काफ़ी लंबा प्रोसीजर चलता है। neet 2021 की जो काउंसलिंग थी वो अभी अप्रैल में जाके लास्ट में स्ट्रे वैकेंसी राउंड कंप्लीट हुआ है, इसलिए बच्चों को तैयारी करने का समय नहीं मिल पाया, इसलिए वो नीट को पोस्टपोन करने की बात भी कर रहे थे। ट्विटर पे आप जानते हैं कि मिलियंस में ऐसे ट्वीट थे जिनमें ये बात की गई थी, ट्रेंडिंग भी था, लेकिन उस पर गवर्नमेंट ने कोई भी सुनवाई नहीं की है। तो आपका सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को जो Exam हुआ नीट 22 का, उसमें 15 से ट्वेंटियथ अगस्त के बीच में रिजल्ट डिक्लेयर होने की संभावना है। और भी अगर कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, उसका आंसर हम जरूर करेंगे। और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Best of luck.